दोस्तों मेरे पास आगय है Redmi Note 5 Pro Gold Variant इस वीडियो में मैं बैसिकली इसका वीडियो स्टेबिलाइजिशन टेस्ट करने वाला हूँ सो वीडियो उट फटे दिले, लेट्स गेट स्टार्टेट अगर आपको ट्यूट्र, अन्बॉक्सिं, रिवीडियो और इस ताइप के वीडियो देखना है तो याँ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेर अगंदर बालो ताकि आप से एक भी वीडियो मिशना हो जैसी कि आप यहाँ पर देख पा रहा हो, नोट 5 प्रो का अभी रियर कैमरा से हम लोग कर रहे है इसका EIS टेज बैसिकले अभी EIS अन है इसलिए आपको इतना स्मूध दिख रहा है बात करने इसके क्वालिटी की तो अभी फिलाल तेने पिक्सल रिजूलिशन में आपको रेकॉर्ड कर सकते हो लेकिन इसको थर्ड पर्टी सॉफ्ट्यर के दूर आप दिना रूट की है आपको बहुत अच्छा है तो आपको बता लग गया होगा कि कितना अच्छा लाइट आ रहा है लेकिन में इस फुरी देर बाद आपको लो लाइट वाला पर्फॉमेंस भी दिखाऊंगा तो फिलाल हम लोग करने वाले हैं याइस को और फिर देखने इसका कैसा प्रम उता दोस्तों आप देखिए, इस इस डिसेबल कर दिया गया है तो आप देखिए तो इना जर्किंग फील होगा है अब मदला भिदर होगा कि जो एएस इनवल था तो वीडियो को बॉपकर कर विजाबलाइस किरे संद्द्द्रे इस नहीं खा तो अब देखिए, आप कि इतना आपको अच्छा क्वाल्टी मिल जाता है लेकिन आप जो जर्किंग हो रहा है वह अच्छा नहीं लगता तो इसलिए EIS बहुत इंपोर्टन हो और जो कि बहुत इतक कर देता है कोई भी स्मार्टफोन हो इस रेंज जोसरी वीडियो में आप देख सकते हो कि लो लाइट में कैसे काम कर सकते हैं जासे कि आप यहां पर देख से दो वीडियो क्वालिटी उतना खास शायद नहीं होका लाइट कम है लेकिन EIS उतना ही अच्छा से परफॉम करता है जैसे कि देलाइट पर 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 देखने वाले हैं कि कैसा इस पर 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 रहता है लो लाइट अब यहाँ बन किया है मैंने और अब थोड़ा जर्किंग फील हो रहा है आपको बाकि जो कलर है से जुरेशन है वो पहले जैसा था वैसा है लेकिन EIS के बिना वीडियो क्वालती अच्छा लगता नहीं है तो रेद्मिनों 5 प्रो में यह कमाल का फीचर है दोस्तों जैसे आप देख पा रहो कि फ्रंट लैए प्रेंस ऑनता साथ को बता है अबस को स्टारी हुआ आप फिल्र के संड लहा फीछा सपार्य मिलका भी अज के लुए कैसा ड़ाने के बाद मदते ठीवीड के साहरा है मिलते है और फोल बीडियो साहरा ट्यूँश्य कर लाइंअब खीजया किता है झाल